नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज की जो वीडियो होने वाली अपने Rajasthan gk से संबंधित होने वाले दोस्तों, जितने भी विगत परीक्षाओं में जो क्वेश्चन पूछे गए उन क्वेश्चनों के बारे में अपन इस वीडियो में चर्चा करेंगे दोस्तों। तो ये दोस्तों क्वेश्चन सभी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आप राजस्थान का किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, highcourtLDC हो, चाहे cet हो, reetmains हो या फिर सेकंड ग्रेड हो दोस्तों, या फिर दोस्तों Vanrakshak या वनपाल, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो दोस्तों, आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो एपिसोड नंबर 26 है दोस्तों और टॉपिक है अपना सिंचाई से संबंधित। तो इससे पहले अपन सिंचाई से संबंधित 90 क्वेश्चनों के बारे में चर्चा कर चुके हैं। आज की इस वीडियो में अपन 30 क्वेश्चनों के बारे में चर्चा करेंगे। छोटी सी वीडियो होगी लास्ट 15 मिनट की, ठीक है, 30 क्वेश्चन 15 मिनट में। तो वीडियो का सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों आज का, गंग नहर कौन सी नदी से निकाली गई है दोस्तों? तो गंग नहर की बात करें तो गंग नहर कौन सी नदी से निकाली गई है दोस्तों? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? गंग नहर की बात करें तो यहाँ पे अपना राइट आंसर हो जाएगा सतलज नदी से, ठीक है, सतलज नदी से गंग नहर निकाली गई है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए दोस्तों, परियोजना और नहर, इनको मतलब कि सुमेलित करना। तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या होने वाला दोस्तों? भाखड़ा नांगल की बात करें तो सत भाखड़ा नांगल बांध परियोजना किससे संबंधित है दोस्तों? तो ये अपने बिष्ट दोआब से, ठीक है, विष्ट बिष्ट जो दोआब है ये भाखड़ा नांगल से है, ठीक है। बाकी चंबल की बात करें तो ये दोस्तों दिगोद से हो जाएगा। और व्यास की बात करें तो व्यास में कौन सा होने वाला दोस्तों? व्यास और सतलज। और इंदिरा गांधी की बात करें तो जयनारायण व्यास यहाँ पे, ठीक है। तो पहले के अंतर्गत दोस्तों कौन सा है? तीसरा, पहले में तीसरा, दूसरे के अंतर्गत चौथा, पहले के अंतर्गत चौथा। इसके बाद दोस्तों व्यास की बात करें तो पहला, इसके बाद दोस्तों दूसरा, ठीक है। 3 4 1 2, 3 4 1 2 किसके अंतर्गत दोस्तों? 3 4 1 2, 3 4 1 2 मतलब कि लास्ट ही लास्ट के क्वेश्चन ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है। 3 4 2 1 यानी कि सी डी ए बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, 11 जनवरी 2019 को रेणुका जी बहुउद्देशीय बांध परियोजना हेतु समझौते पर हस्ताक्षर करने वाले राज्य का उपयुक्त समूह कौन सा है? तो यहाँ पे दोस्तों 11 जनवरी 2019 को मतलब कि रेणुका की बहुउद्देशीय परियोजना के अंतर्गत जो समझौता हुआ इसमें कौन-कौन से राज्य हैं दोस्तों? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर होने वाला है, एक तो हरियाणा, एक राजस्थान, एक उत्तर प्रदेश है दोस्तों और उत्तराखंड है। ये जो चार राज्य है दोस्तों इनके बीच में समझौता हुआ दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा जिला माही हाई लेवल कैनल शुद्ध पेयजल प्रोजेक्ट के प्रत्यक्ष रूप से संबंधित नहीं है दोस्तों?
तो जो यहाँ पे दोस्तों माही जो हाई लेवल जो मतलब कि कैनाल शुद्ध पेयजल परियोजना जो प्रोजेक्ट है दोस्तों, इससे मतलब कि संबंधित कौन सा जिला नहीं है दोस्तों? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? डूंगरपुर नहीं है। बाकी राजसमंद और चित्तौड़गढ़ और उदयपुर, इनको मतलब कि माही नदी से मतलब कि सिंचाई की पूर्ति की जाने वाली है दोस्तों। सिंचाई की क्या मतलब कि पेयजल आपूर्ति होने वाले है दोस्तों माही नदी से इस योजना के अंदर, माही हाई लेवल कैनाल शुद्ध योजना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, किस जल विद्युत परियोजना में राजस्थान सरकार ने पड़ोसी राज्यों के साथ सहभागिता की है दोस्तों? तो यहाँ पे मतलब कि किस किस के अंतर्गत यहाँ पे राजस्थान ने मतलब कि दूसरे राज्य के साथ समझौता किया है? तो भाखड़ा नांगल के साथ समझौता कर रखा है दोस्तों। बाकी चंबल की बात करें, चंबल में भी कर रखा है एमपी के साथ, और व्यास की बात करें तो व्यास के साथ भी समझौता है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन अपना सही होने वाला है। अगला क्वेश्चन देखिए, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड का सही प्रयोग करते हुए सही उत्तर चुनिए। तो यहाँ पे दोस्तों सिंचाई परियोजना और संबंधित राज्य है दोस्तों। तो चंबल की बात करें तो यहाँ पे चंबल एम राजस्थान और मतलब कि एमपी के मध्य है, तो पहला ऑप्शन पहला ही हो जाएगा, ठीक है। माही बजाज सागर की बात करें तो दोस्तों ये राजस्थान और गुजरात के मध्य है, ठीक है। बाकी व्यास नदी की बात करें तो व्यास कहाँ से हो जाएगी दोस्तों? तो व्यास हो जाएगी अपना राजस्थान, पंजाब और हरियाणा। और सरदार सरोवर की बात करें तो गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र, ठीक है। तो पहले के अंतर्गत अपना ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, ठीक है। दूसरे की बात करें तो यहाँ पे दूसरे के अंतर्गत तीसरा होने वाला, ठीक है। एक तीन व्यास की बात करें दोस्तों, व्यास हो जाएगा अपना दूसरा, एक तीन दो चार, एक तीन दो चार किसमें हो जाएगा दोस्तों? एक तीन दो चार, एक तीन दो चार अपना बी ऑप्शन में दिख रहा है, ठीक है। एक दो तीन चार, एक तीन दो चार, ठीक है। तो ये जो कि बी ऑप्शन में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित को कौन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है दोस्तों? तो यहाँ पे वापस सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? चंबल परियोजना जो कि राजस्थान और मध्य, राजस्थान और मध्य प्रदेश के बीच में दोस्तों, तो ये पहला ही ऑप्शन अपना मतलब कि सही गलत होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब कि सुमेलित पूछा है, ठीक है, सुमेलित कौन सा है? तो नर्मदा नहर परियोजना की बात करें तो नर्मदा नहर ये दोस्तों चार राज्यों के मध्य, तो ये ऑप्शन भी अपना गलत हो जाएगा। बाकी माही बजाज सागर की बात करें दोस्तों, माही बजाज सागर कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पे गुजरात और मतलब राजस्थान के मध्य होना, तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। बाकी व्यास परियोजना की बात करें तो ये राजस्थान और हरियाणा और पंजाब के मध्य है दोस्तों, तो ये अपना ऑप्शन सही होने वाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी एक परियोजना अंतर्राज्यीय परियोजना नहीं है दोस्तों? तो अंतर्राज्यीय परियोजना कौन सी नहीं है दोस्तों? तो इनमें से अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिसुलपुर है, जो कि मतलब कि अंतर्राज्यीय मतलब कि दूसरे राज्य के साथ परियोजना नहीं बनाती, केवल राजस्थान के अंतर्गत है, ठीक है, जो कि बनास नदी पर बनाई गई है। अगला क्वेश्चन है, जिला व परियोजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर सही है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों कौन सा सही ऑप्शन है दोस्तों? तो चित्तौड़ की बात करें, चित्तौड़ पे अपना राणा प्रताप सागर बांध है जो कि सही ऑप्शन हो जाएगा। रावत भाटा चित्तौड़गढ़ के अंतर्गत राणा प्रताप सागर बांध दोस्तों। अजमेर की बात करें तो अजमेर जो बीसलपुर परियोजना, तो ये ऑप्शन अपना गलत हो जाएगा, ठीक है। कारण क्या है कि दोस्तों जो बीसलपुर परियोजना ये टोंक जिले के अंतर्गत है। बाकी उदयपुर की बात करें, उदयपुर में अपना मानसी वाकल परियोजना हो जाएगी और प्रतापगढ़ के अंतर्गत जाखम परियोजना हो जाएगी, यानी कि एक तीन चार, एक तीन चार किसके अंतर्गत दिख रहा है दोस्तों? एक तीन चार पहले ही ऑप्शन के अंतर्गत सही है दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सोम कागदर sichaiya priyojana किस जिले से संबंधित है दोस्तों? सो सोम कागदर sichaiya priyojana की बात करें तो ये उदयपुर से संबंधित हो जाएगा। बाकी सोम कमला अम्बला, सोम कमला अम्बा की बात करें तो ये अपने डूंगरपुर से संबंधित है और यहाँ पे माही बजाज सागर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित को, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है दोस्तों? तो सुमेलित कौन सा नहीं है दोस्तों? sichaiya priyojana और लाभान्वित जिला। तो जवाई नदी की बात करें तो जवाई जो बांध है ये अपने मारवाड़ का अमृत सरोवर कहलाता है, जो कि पाली से संबंधित है, ठीक है। सुमेरपुर पाली के अंतर्गत अपना जवाई बांध है। और दोस्तों विलास की बात करें दोस्तों, विलास कहाँ से हो जाएगा? बारह से हो जाएगा, ठीक है। बाकी बांकली की बात करें दोस्तों, बांकली कहाँ से है दोस्तों? बांकली मतलब अपने जालोर से संबंधित होने वाली, तो यहाँ पे डी ऑप्शन अपना गलत है। सिद्धमुख की बात करें दोस्तों, सिद्धमुख अपने चूरू और हनुमानगढ़ जिले को मतलब कि सिंचाई की दी जाती है, तो बांकली अपना ऑप्शन गलत होने वाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान मध्य श्रेणी की गरदड़ा sichaiya priyojana किस जिले में मतलब कि प्रस्तावित है दोस्तों? तो जो गरदड़ा sichaiya priyojana दोस्तों 2019-18 के अंतर्गत ये क्वेश्चन आया हुआ है, कौन से जिले से संबंधित है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बूंदी जिले से गरदड़ा sichaiya priyojana संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा, कौन सी राजस्थान के डूंगरपुर जिले की सिंचाई परियोजना है दोस्तों? तो डूंगरपुर जो जिला है इसमें कौन सी सिंचाई परियोजना है? सोम कमला अम्बा जो सिंचाई परियोजना डूंगरपुर से संबंधित है। बाकी जवाई की बात करें दोस्तों ये कहाँ से संबंधित हो जाएगी? पाली से। और पांचना की बात करें तो ये करौली से हो जाएगी। सिद्धमुख हनुमानगढ़ और चूरू से संबंधित होने वाली है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सोम कमला अम्बा सिंचाई परियोजना का निर्माण किस जिले में किया गया दोस्तों? तो यहाँ पे क्वेश्चन वही है लेकिन पूछने का तरीका चेंज कर दिया दोस्तों, तो यहाँ पे अपना डूंगरपुर ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सोम कमला, सोम कमला अम्बा सिंचाई परियोजना स्थित है दोस्तों। तो ये वापस वही क्वेश्चन है, तरीका अलग अलग लेकिन कितनी बार एग्जाम के अंतर्गत पूछा गया है दोस्तों ये क्वेश्चन, मतलब कि एक तो सोम कागदर परियोजना और एक सोम कमला अम्बा, ये जो दो ऑप्शन है दोस्तों बहुत ही कंफ्यूजन करने वाले होते हैं दोस्तों। तो सोम कमला अम्बा तो अपने डूंगरपुर के अंतर्गत है और सोम कागदर की बात करें तो वो अपने उदयपुर में हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान की अंतर अंतर्राज्यीय सिंचाई परियोजना नहीं है दोस्तों? तो दूसरे राज्य के साथ कौन सी मतलब कि ये परियोजना है जिनमें मतलब कि दूसरे राज्यों के साथ समझौता नहीं है? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? एक तो जाखम परियोजना है जो कि मतलब कि दूसरे राज्य के साथ सीमा ये मतलब कि समझौता नहीं है। एक जवाई परियोजना है जो कि मतलब कि केवल राजस्थान में है। केवल यहाँ पे एक तो जाखम एक जवाई, यानी कि ए और सी ऑप्शन कौन सा है दोस्तों? ए और सी, डी ऑप्शन में सही दिख रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सोम कमला अम्बा sichaiya priyojana से लाभ कौन से जिले में होता है दोस्तों? तो सोम कमला अम्बा से कौन से जिले के अंतर्गत लाभ होता है दोस्तों? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? 107 क्वेश्चन नंबर के अंतर्गत अपना राइट आंसर होने वाला उदयपुर और डूंगरपुर से, ठीक है, ठीक है। उदयपुर और डूंगरपुर में मतलब कि सिंचाई की परियोजना है। बाकी जो मतलब कि सोम कमला अम्बा है दोस्तों ये डूंगरपुर से है, लेकिन सिंचाई यहाँ पे मतलब उदयपुर में भी होती है। और सोम कागदर जो परियोजना है वो केवल मतलब कि उदयपुर से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित सिंचाई परियोजना जिलों में कौन सा सुमेलित नहीं है दोस्तों? सिंचाई परियोजना और जिले के अंतर्गत कौन सा सुमेलित नहीं है दोस्तों? यहाँ पे सुमेलित की बात करें तो पहला ऑप्शन अपना सही हो जाएगा सोम कमला अम्बा डूंगरपुर। सोम कागदर दोस्तों ये ऑप्शन अपना गलत है, ये उदयपुर से संबंधित है, ठीक है। नौर सिद्धमुख की बात करें तो हनुमानगढ़ और चूरू से संबंधित है। सावन भादो जो कि कोटा से संबंधित है, यहाँ पे डी ऑप्शन भी सही हो जाएगा। तो यहाँ पे सोम कागदर वाला, सोम कागदर वाला उदयपुर में संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए, सुमेलित नहीं है दोस्तों, तो सुमेलित नहीं है, यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? जवाई बांध पाली के अंतर्गत जो कि मारवाड़ का अमृत सरोवर कहलाता है। और बीसलपुर की बात करें दोस्तों, ये राज्य की सबसे बड़ी पेयजल परियोजना दोस्तों, ठीक है, सबसे बड़ी परियोजना है अपने पेयजल परियोजना जो कि टोंक के अंतर्गत है। बाकी सिद्धमुख की बात करें तो ये ऑप्शन अपना गलत हो जाएगा, ठीक है, सिद्धमुख अपना गलत होने वाला, सिद्धमुख तो मतलब कि चूरू और हनुमानगढ़ के बीच में है। बाकी ये पांचना की बात करें तो ये करौली से संबंधित हो जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन अपना गलत होने वाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, भीम सागर, भीम सागर जो परियोजना है ये कहाँ पे दोस्तों? भीम सागर 110 क्वेश्चन के अंतर्गत अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? भीम सागर अपने झालावाड़ के अंतर्गत दोस्तों, झालावाड़ के अंतर्गत कौन कौन सी सिंचाई परियोजना है दोस्तों? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या होने वाला दोस्तों? तो दोस्तों ये भीम परियोजना और मतलब कि ये कौन सी परियोजना? छापी सिंचाई परियोजना, छापी सिंचाई परियोजना और भीम सागर कहाँ पे दोस्तों? झालावाड़ के अंतर्गत है। अगला क्वेश्चन देखिए, मानसी वाकल परियोजना किस शहर को पेयजल उपलब्ध करा किया जाता है दोस्तों? मानसी जो वाकल परियोजना है इससे कौन सी कौन से जिले को मतलब कि जल आपूर्ति की जाती है दोस्तों? तो मानसी वाकल की बात करें तो ये अपने उदयपुर से संबंधित हो जाएगी। 111 के अंतर्गत सी ऑप्शन अपना सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से सिंचाई परियोजना को जिलों के साथ मिलाइए और नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करते हुए उत्तर का चयन कीजिए दोस्तों। तो यहाँ पे मतलब कि बांकली की बात करें तो बांकली अपने जालोर से संबंधित होने वाली है। सबसे पहला बांकली के अंतर्गत जालोर, ठीक है, जालोर के अंतर्गत तीसरा हो जाएगा। और मतलब कि सोम कमला अम्बा की बात करें डूंगरपुर से हो जाएगी, यानी कि चौथा सही हो जाएगा। और मोरेल बांध की बात करें तो मोरेल बांध कहाँ से दोस्तों? सवाई माधोपुर से, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा सही होने वाला। फिर जाखम की बात करें प्रतापगढ़ से, यानी कि पहला ऑप्शन। तो तीन चार दो एक, तीन चार दो एक कौन से ऑप्शन में दिख रहा है दोस्तों? तीन चार दो एक, तो बी ऑप्शन अपना राइट होने वाला, तीन चार दो एक। बेंथली लघु sichaiya priyojana कौन से जिले से संबंधित है? तो बेंथली जो लघु सिंचाई परियोजना है दोस्तों ये कहाँ से संबंधित हो जाएगी? तो बेंथली जो लघु सिंचाई परियोजना है अपने तो बारह जिले से है, ठीक है, बारह जिले की सिंचाई परियोजना है। अगला क्वेश्चन है, विलास sichaiya priyojana का संबंध निम्नलिखित में से कौन से जिले से है दोस्तों? तो विलास जो सिंचाई परियोजना है ये कौन से जिले से संबंधित होने वाली है? ये अपने बारह जिले से है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों बारह जिले का कोई ऑप्शन दिख नहीं रहा, तो ये क्वेश्चन दोस्तों डिलीट हुआ था दोस्तों, ठीक है, डिलीट हो गया था ये क्वेश्चन उसकी वजह से, ठीक है। तो बोनस मिलेगा इस क्वेश्चन में। बाकी विलास सिंचाई परियोजना कहाँ पे दोस्तों? बारह जिले के अंतर्गत है। अगला क्वेश्चन देखिए, झालावाड़ जिले में कौन सी परियोजना का निर्माण नहीं किया गया दोस्तों? तो झालावाड़ जो जिला है दोस्तों इसमें से मतलब कि कौन सी सिंचाई परियोजना का निर्माण नहीं किया है दोस्तों? तो यहाँ पे एक तो मतलब कि भीम सागर, ठीक है, एक छापी परियोजना, एक हरीश चंद्र सागर, ये तीन परियोजना दोस्तों झालावाड़ जिले के अंतर्गत है। बाकी सावन भादो परियोजना की बात करें तो ये अपने कोटा से संबंधित हो जाएगी, ठीक है, कोटा की सावन भादो सिंचाई परियोजना है। पार्वती सिंचाई परियोजना निम्नलिखित में से निम्नलिखित जिलों में से किस जिले की लाभप्रद है दोस्तों? तो पार्वती नदी से कौन से जिला लाभप्रद है? तो यहाँ पे अपना धौलपुर हो जाएगा, ठीक है, धौलपुर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, छापी सिंचाई परियोजना। तो छापी सिंचाई परियोजना के बारे में अपन चर्चा कर चुके हैं दोस्तों। छापी सिंचाई परियोजना कहाँ से संबंधित हो जाएगी दोस्तों? तो एक सौ सत्रह नंबर के अंतर्गत दोस्तों ए ऑप्शन अपना सही हो जाएगा, ठीक है, एक ए ऑप्शन अपना सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मोबाइल डिश होने वाला है। सावन भादो सिंचाई परियोजना राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है दोस्तों? सावन भादो यहाँ अपने अपने कोटा के अंतर्गत है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, पीपल पीपल लड़ा दोस्तों लिफ्ट सिंचाई परियोजना अवस्थित है। तो पीपल लड़ा जो लिफ्ट सिंचाई परियोजना ये कहाँ पे दोस्तों? तो यहाँ पे अपना राइट आंसर हो जाएगा पीपल लड़ा एस सवाई माधोपुर के अंतर्गत है। और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सही परियोजना का संबंध है दोस्तों, तो सही परियोजना कहाँ पे दोस्तों? सही परियोजना अपने जवाई जवाई बांध से संबंधित है, ठीक है। बाकी सही जो परियोजना है, सही सुरंग कहाँ से निकाली गई दोस्तों? राज्य की सबसे लंबी सुरंग है दोस्तों, राज्य की सबसे लंबी सुरंग है सही जल परियोजना वाली, जो कि जवाई बांध को जल की आपूर्ति करती है दोस्तों, उदयपुर से निकाली गई है, ठीक है। तो ये थी दोस्तों छोटी सी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching, see you again, ठीक है। मोबाइल डिस हो गया मेरा।